नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों आज की वीडियो में आपके साथ बात करने वाला हूं HRTC Conductor Bharti के बारे में। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं इस बार इसका न्यू सिलेबस क्या रखा गया है और सबसे बड़ी चीज़ आप सभी को पता है कि इस भर्ती के लिए आपके पास कंडक्टर लाइसेंस होना ज़रूरी है, तभी आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ऐसे बहुत से कैंडिडेट होंगे जो अभी ये कंडक्टर लाइसेंस जो है अभी अप्लाई करेंगे और इसके लिए जो है वो एप्लीकेशन देंगे। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आप अभी कंडक्टर लाइसेंस बना रहे हैं तो आपको कब तक आपका कंडक्टर लाइसेंस बना होना चाहिए। तो दोस्तों उसकी मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें कि इस बार इस बार का सिलेबस क्या रखा गया है, तो दोस्तों सिलेबस की बात करें तो सिलेबस आपके सामने है, तो आप इसके अंदर देख सकते हैं ये आपका पोस्ट कोड एक हज़ार इकतीस यानी कि HRTC Conductor के लिए आपसे पूछे जाएंगे हिंदी, आपसे पूछा जा-, जाएगा मैथ, इंग्लिश और आपका जीके, हिमाचल जीके और करंट अफेयर और आपकी रीजनिंग। तो दोस्तों ये आपका सिलेबस है, आप इसका जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये आपका सिलेबस है HRTC Conductor का। तो दोस्तों अब मैं आपको बताने वाला हूँ इसकी इस बार वैकेंसी क्या रखी गई है कैटेगरी वाइज। तो दोस्तों अगर हम वैकेंसी की बात करें तो वैकेंसी आपके सामने है। जनरल, अगर आप जनरल से अप्लाई करना चाहते हैं तो जनरल में जहां पे 130 वैकेंसी है और E W S, E W S की यहाँ पे 38 वैकेंसी है और general ward of freedom fighter तो 4 वैकेंसी आपकी general ward of freedom fighter की है। अगर आप एससी से अप्लाई करना चाहते हैं तो 73 आपकी एससी की वैकेंसी है। एससी बीपीएल की यहाँ पे 13 वैकेंसी है एससी बीपीएल की और SC ward of freedom fighter की 4 वैकेंसी है। एसटी, एसटी जनरल की 15 वैकेंसी है, एसटी बीपीएल की 5 वैकेंसी है और ओबीसी की बात करें ओबीसी जनरल की यहाँ पे 63 वैकेंसी है और ओबीसी बीपीएल की 13 वैकेंसी और ओबीसी वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर की यहाँ पे 2 वैकेंसी है। तो दोस्तों ये आपकी मैंने आपको वैकेंसी के बारे में बता दिया है। तो दोस्तों अब सबसे बड़ा सवाल आपका कंडक्टर लाइसेंस आपका कब तक जो है लिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आप अभी अपना कंडक्टर लाइसेंस बनाने जा रहे हैं तो आपका जो कंडक्टर लाइसेंस है वो आपका लाइसेंस जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं। अ, यहाँ पे क्वालिफिकेशन आपकी एलिजिबिलिटी के लिए यहाँ पे बताया गया है। आपका जो लाइसेंस होगा वो आपका 29/10/2022 तक बन जाना चाहिए, तभी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। यानी कि जो अभी अगर आप कंडक्टर लाइसेंस बनाने जा रहे हैं, यानी कि अभी आपको पता है कि ये आपका सितंबर का महीना है, अगर आप इस मंथ से अप्लाई कर देते हैं और आपका 29/10/2022 से पहले पहले अगर आपका कंडक्टर लाइसेंस बन जाता है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल दोस्तों हो जाएंगे। तो मैंने आपको कंडक्टर की लाइसेंस का बता दिया कि अगर आप अभी भी अगर आप कंडक्टर लाइसेंस बनाना चाहते हैं तो आप बना लीजिएगा, लेकिन उसको आपको 29/10/2022 तक आपका कंडक्टर लाइसेंस बना होना चाहिए, तभी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे, नहीं तो आप फाइनल मेरिट में बाहर निकाल दिए जाएंगे। जब आपकी डॉक्यूमेंट इवेलुएशन होगी उस वक्त आपको जो है डॉक्यूमेंट में बाहर निकाल दिया जाएगा। तो, तो मैंने आपको जो कंडक्टर का लाइसेंस के बारे में बता दिया कि आपको उनतीस अक्टूबर से पहले पहले अपना ड्राइविंग अपना जो है कंडक्टर लाइसेंस अपना बना लेना है। तो दोस्तों अब अगर मैं आपको बताऊं कि पिछली बार इसकी क्या कट ऑफ गई थी, तो अभी मैं आपको कट ऑफ के ऊपर ले चलता हूं। तो दोस्तों ये आपके सामने जो इससे पहले आपका HRTC conductor का एग्ज़ाम हुआ था उसकी ये कट ऑफ है। तो दोस्तों आप कट ऑफ देख सकते हैं कि काफ़ी जो है हाई गई है, तकरीबन आपकी जनरल की 66 गई है, आप देख सकते हैं कैटेगरी वाइज ओबीसी की 62, एससी की यहाँ पे 61, एसटी की 60 और कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं बीपीएल की, वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर की, ईडब्ल्यूएस की। तो ये आपकी पिछली बार की कट ऑफ है। तो इस बार वैकेंसी थोड़ी कम है तो कट ऑफ भी थोड़ी हाई जाएगी। बाकी आपका एग्ज़ाम के ऊपर डिपेंड होता है कि आपका एग्ज़ाम जो है किस लेवल तक पूछा जाता है। तो दोस्तों आपके लिए जो है जी आज HRTC conductor की जो है इन्फॉर्मेशन थी। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि ऐसी और भी अपडेट आप तक, आपके तक जो है पहुंचती रहे। तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर दें। धन्यवाद फ्रेंड्स।